नमस्कार, मैं pandit raj kumar sharma और आप देख रहे हैं महाराष्ट्र का और जय महाराष्ट्र का सबसे बहुचर्चित कार्यक्रम RAJMANTRA। आज हम सबसे पहले मकर संक्रांति होती क्या है और मकर संक्रांति में सूर्य को इतनी महत्ता क्यों दे दी जाती है। देखिए, दो ग्रह हैं जिनके बारे में हमेशा मैं बात करता हूं, एक तो है शनिदेव और दूसरे हैं सूर्यदेव। सबसे पहले आपने हमेशा शनिवार को शनिदेव की उपासना करते समय आप ये मंत्र पढ़ते हैं, नीलांजनम समाभासम रविपुत्र जमाग्रजम छाया मारतंड संबुत्तम तम नमामि शनेश्वरम। नीलांजनम समाभासम रविपुत्र जमाग्रजम मतलब सूर्य शनिदेव के पिता हैं, सूर्य के पुत्र हैं शनिदेव, रविपुत्र जमाग्रजम, और इन दोनों में आपस में प्रेम प्यार नहीं है। कहते हैं कि जब शनिदेव का जन्म हुआ तो पहली दृष्टि में ही उन्होंने सूर्य को ग्रहण लगा दिया, अपने ही पिता को देख, क्योंकि सूर्य में, सूर्य के ऊपर जैसे ही शनिदेव की दृष्टि पड़ी तो सूर्य जो है वो ढक गया और अंधकारमय हो गया। इसलिए इन दोनों का कहीं ना कहीं से विरोधाभास चलता रहता है। अब 14 तारीख को मकर संक्रांति थी। मकर संक्रांति के पर्व के ऊपर सबसे पहले हमारे दर्शकों को बहुत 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 आशीर्वाद और बधाई। अब मकर संक्रांति किसको कहते हैं, इसके ऊपर सुनने की बात है। मकर संक्रांति का मतलब है कि शनि की राशि मकर राशि में जब सूर्य संक्रमण करते हैं, क्योंकि अपने पुत्र की राशि में जब सूर्य चल, चले जाते हैं तो उनका विरोधाभास तो है ही है, उसके साथ साथ में उन कई ऐसी ऐसे मुहूर्त, कई ऐसे कॉम्बिनेशन, कई ऐसी ग्रहों की युतियां बनती हैं जो शुभ भी होती हैं। सूर्य आज से यानी 14 तारीख से 15 तारीख से उत्तरायण होते हैं। हम मकर संक्रांति में हैप्पी मकर संक्रांति क्यों कहते हैं, और इसलिए कहते हैं कि किसान जो है वो प्रसन्न होना शुरू हो जाता है। गेहूं की फसल जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है उसको फूल फल लग जाते हैं और उसके बाद उनको सूर्य देव की अग्नि की आवश्यकता पड़ती है। और सूर्यदेव जब उत्तरायण होते हैं, जब नीचे उतरना शुरू कर देते हैं तो गर्मी बढ़ती है। इसलिए 14 तारीख से धीरे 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 40 से 50 दिनों के अंदर अंदर गर्मी जो है वो बढ़ना शुरू हो जाती है। उत्तर भारत जो है इस वक्त ठंड के साथ ठरठरा रहा है, ठिठुर रहा है। तो आप देखेंगे कि within next 40 to 60 days सूर्य के उत्तरायण में आते आते जितनी भी गेहूं की फसल है, जो भी फसल इन दिनों बोई जाती है उस उस वो पकनी शुरू हो जाती है। इसलिए किसान के लिए ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी होती है। सूर्य जो है वो 14 तारीख को मकर राशि में प्रवेश किए हैं और 14 फरवरी को मकर राशि में रहेंगे। और इन्हीं इसी के साथ साथ में इस बार इस बार एक बहुत ही भयंकर कॉम्बिनेशन ग्रहों का बैठ रहा है। सूर्य के साथ में मकर राशि में शनि देव हैं अपनी राशि में, सूर्य मकर राशि में है, बुध थोड़े दिनों के बाद मकर राशि में आ, आ जाएंगे, शुक्र मकर राशि में आ जाएंगे, गुरुदेव मकर राशि में बैठे हुए हैं। तो ये 5 से 6 ग्रहों का आदान प्रदान मकर राशि में होता रहेगा। इसलिए इसके बहुत से अभाव, प्रभाव, सुप्रभाव, कुप्रभाव राशियों के ऊपर पड़ेंगे, राजनीति के ऊपर पड़ेंगे, शेयर मार्केट के ऊपर पड़ेंगे। इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। पहले मैं सूर्य की आपको इंपॉर्टेंस बता देता हूं। सूर्य देव जो हैं उनका एक मंत्र सुनिए, जपा कुसुम सौकाशम काश्यपे महादुतिम तमोवरी सर्व पाप गणम तम सूर्यम प्रणमाम्यहम। इसलिए सूर्य देव जो हैं, जितने भी तिमिर है उनकी एक जैसे ही पहली किरण पृथ्वी के ऊपर पड़ती है तो रात का अंधकार तिमिर जो है वो खत्म हो जाता है। इसलिए सूर्यदेव को सबसे पहले आप अर्घ दीजिए, रोज उठकर प्रणाम करिए, ताकि हमारे देश में सूर्यदेव की अग्नि में और पूरे संसार में जो कोरोना जैसा महामारी आया हुआ है वो जलकर राख हो जाए। जपा कुसुम सौकाशम काश्यप महादुतिम तमोअरि सर्व पाप घनम, सब पापों का नाश करने वाले सूर्य नारायण भगवान को प्रणाम करते हुए ये शो को मैं आगे लेकर जाता हूं। सूर्य जो है वो काल पुरुष है, सूर्य आत्मा है, चंद्रमा मन है, चंद्रमा माता है। ये ग्रहों की इंपॉर्टेंस को समझ लेना बहुत जरूरी है। इसलिए अपने पिता को प्रणाम करिए, सूर्यदेव को सुबह उठकर प्रणाम करिए। डेफिनेटली आपके जीवन में तत्काल इमीडिएटली जितने भी पाप हैं, जितने भी अंधकार हैं, जितनी भी त्रुटियां हैं, वो कम होती हुई दिखाई देती हैं। इसलिए 12 तारीख तक सूर्य का मंत्र गायत्री मंत्र पढ़िए, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।